हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का। आज हम बनाएंगे कच्चे केले की बिल्कुल नई रेसिपी और हम कच्चे केले से बिल्कुल पनीर की तरह सब्जी बनाएंगे। तो कच्चे केले से पहले हम पनीर बनाएंगे और फिर हम उससे सब्जी बनाएंगे। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ मैंने कच्चा केला ले लिया इसे धोकर और इसे मैं अभी ना अच्छे से छील लूँगी। बिल्कुल अच्छे से छील ले ताकि वो जो बस वाइट वाला जो भाग है ना केले का वही आना चाहिए, हरा वाला जो छिलका है बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ मैं अच्छे से छील लूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने छील लिया है अच्छे से। अभी मैं इसे फटाफट काट लूँगी, तो आप जल्दी से काटें, ये काले पड़ जाते हैं केले, तो ऐसे मैं रफली ही काट लूँगी। तो यहाँ मैं सबको काट लूँगी अच्छे से। इस दो केले से बहुत सारी सब्जियाँ बनेंगी। तो अगर आपकी फैमिली छोटी है तो आप एक भी केला ले सकते हैं, या और भी ज़्यादा बड़ा परिवार है तो इससे ज़्यादा केले ले सकते हैं। तो यहाँ मैं क्या करूँगी ना, एक मिक्सर जार ले लूँगी। तो यहाँ मैंने ले लिया है। अभी हमें केले के टुकड़ों को इसमें डालना है, तो मैंने डाल दिया है बिल्कुल अच्छे से। डालकर मैं इसमें अभी डालूँगी चावल का आटा, दो टेबल स्पून के बराबर यहाँ डालूँगी चावल का आटा। तो यहाँ मैंने डाल दिया है, ये दो टेबल स्पून है चावल का आटा। और मैंने थोड़ा सा यहाँ नमक डाला है। अभी हमें इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना, तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। अगर आपको पीसते वक्त पानी की ज़रूरत पड़े तो आप डालिए, आपको एक फ़ाइन सा पेस्ट बनाना है, मगर ज़्यादा पानी ना डालें, हमें इसका थिक और चिकना बैटर ही चाहिए। तो यहाँ देखिए मैंने पीस लिया है, अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, ये देखिए। तो यहाँ मैंने पीस लिया है अच्छे से। अभी हमें इसे एक बाउल में निकाल लेना है। तो मैं इसे अच्छे से एक बाउल में निकाल लूँगी केले के मिक्सचर को। तो यहाँ मैंने निकाल लिया है। तो इस तरीके से आप पीसे, एकदम पतला भी ना पीसे। तो यहाँ हमें पाँच मिनट तक इसे फेंटना है। आप ऐसे फेंटेंगे तो जो पनीर है ना वो एकदम सॉफ्ट बनेगी। और मैं डालूँगी अभी यहाँ पे मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है ना, baking soda, वो डालूँगी मैं। तो मैंने डाल दिया और मैं इसे अच्छे से अभी फेंटूँगी। ये देखिए मैं इसे अच्छे से मैंने फेंटा है। अभी देखिए बैटर एकदम हल्का हो गया है। तो हमारी जो रेसिपी बनेगी एकदम जालीदार, सॉफ्ट, नरम, मुलायम बनेगी इसी से। आप इसके बाद अच्छे से मिक्स कर लें। और फिर मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले लिया है। तो इस प्लेट में हम अच्छे से तेल लगा लेंगे। आपके पास ब्रश है, आप ब्रश से तेल लगा लें, हाथ से भी आप तेल लगा सकते हैं अच्छे से, लेकिन ये प्लेट को अच्छे से तेल लगा लें ताकि जो मिक्सचर हमारा नीचे ना चिपके। तो मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है। अभी मैं इसे अच्छे से इसमें प्लेट में लगा दूँगी।
तो ये देखिए मैं लगा रही हूँ। ये रेसिपी बनाकर आप ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। ये बिल्कुल नई रेसिपी है। तो मैं मिक्सचर को अभी डाल रही हूँ इसमें। इस तरीके से आप डालें, छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें, आपकी भी ये रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ मैं इसे इस तरह से हिला लूँगी ताकि बैटर सेट हो जाए और इस तरीके से ऊपर में चिकना कर दूँगी। तो आप इस तरीके से ऊपर में एकदम चिकना कर दें। तो यहाँ देखिए मैंने कर लिया है। अभी अभी मैंने एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में थोड़ा सा पानी ले लिया और एक स्टैंड रख दिया। अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो बीच में आप कटोरी डाल दें। तो यहाँ मैंने स्टैंड रख लिया है। अभी हमें प्लेट को यहाँ रखना है करीब 20 मिनट के लिए। तो अभी मैं प्लेट को रख के मैं इसे ढाँक दूँगी 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी तो देखिए ऊपर ड्राई हो जाए ना, और इससे टूथपिक की सहायता से बीच में आप ऐसे डाल के देखिए तो टूथपिक हमारा एकदम साफ निकल रहा है, मतलब ये बन चुका है। तो इसे हमें निकाल लेना है और बिल्कुल ठंडा कर लेना है। तो आप पंखे की हवा में या बिल्कुल ऐसे ही ठंडा कर ले अच्छे से। तो चलते हैं हम इसकी ग्रेवी बनाने की तरफ। तो यहाँ मैंने khaskhas भिगो के ले लिया है। khaskhas मतलब जिसे पोस्ता दाना भी कहते हैं, उसे मैंने एक घंटा भिगो लिया था एक टेबल स्पून के बराबर, और यहाँ मैंने ले लिया है। यहाँ हम आठ दस काजू लेंगे। ये देखिए आठ दस काजू लें। तो यहाँ मैंने ले लिया है काजू। अभी मैं डालूँगी इसमें टमाटर। तो मैंने एक मीडियम आकार के टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में करके ले लिया और यहाँ मैं मिर्च डाल रही हूँ। तो अभी हमें इसका फ़ाइन सा पेस्ट रेडी करना है। तो मैंने यहाँ पे फ़ाइन सा इसका पेस्ट रेडी कर लिया है पीस के। ये देखिए एकदम चिकना आपको फ़ाइन सा पेस्ट, जैसे हम पनीर की सब्जी में डालते हैं ना, बिल्कुल वैसे। तो यहाँ फिर से कढ़ाई मैंने गर्म कर लिया है और मैंने इसमें यहाँ पे सरसों तेल डाला। आप जिस भी तेल से खाना बनाते हो आप वो तेल यहाँ डाल सकते हैं। तो मैंने डाल दिया तेल। तेल गर्म हो गया तो मैंने थोड़ा सा जीरा ले लिया वन टीस्पून के बराबर। एक बड़ी इलायची लिया है, एक छोटी इलायची ली है, एक लौंग और एक छोटी सी टुकड़ी दालचीनी की। तो यहाँ पे मैं डालूँगी प्याज। तो मैं यहाँ पे दो मीडियम आकार का प्याज मैंने बारीक काट के यहाँ डाल दिया है। अभी हमें इसे भूनना है तो मैं प्याज को अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनूंगी। इस तरीके से हमें इसे हाई हीट पे पहले भूनना है ताकि प्याज पानी ना छोड़े। फिर इस तरीके से आप गोल्डन ब्राउन अच्छे से कर लें प्याज को भूनते हुए। तो अभी हमें डालना है यहाँ पे अदरक का पेस्ट। मैंने यहाँ एक चम्मच अदरक का पेस्ट डाला, एक चम्मच मैं डालूँगी लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ मैंने डाल दिया है वन टेबल स्पून के बराबर मैंने अदरक का पेस्ट डाला था और वन टीस्पून के बराबर लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ मैंने डाला है धनिया और जीरा का पाउडर। थोड़ा मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और थोड़ी सी मैंने हल्दी डाली है और हमें इसे मिक्स करके अच्छे से भूनना है। करीब पाँच सात मिनट में ये तेल किनारों से निकलने लगे ना, तब तक हमें इसे भूनना है।
तो मैं इसे भून लूँगी अच्छे से। अब ये भून चुकी है तो मैं डालूँगी जो हमने पेस्ट बना के रखा था टमाटर, काजू और khaskhas और मिर्ची का, वो डाल के मैं इसे मिक्स करूँगी। इस तरीके से अच्छे से आप मिक्स करें और इसे 10 मिनट तक ढक कर पकाएँ। तो 10 मिनट तक आप इसे ढक दें ताकि इसका सारा मॉइस्चर सूख जाए, ताकि हमारा ये मसाला अच्छे से भुन सके। तो अभी हमने क्या किया ना, केला का जो बनाया था तो उसे ठंडा कर लिया। ठंडा करके मैं यहाँ पे लेके आई तो देखिए ठंडा होने के बाद खुद ब खुद किनारी अलग हो गई है। तो मैं इसे अभी ऐसे छुरी से काटूँगी टुकड़ों में। आप छोटे बड़े जैसे भी पीसेस करने हो आप कर सकते हैं। ये बिल्कुल आसानी से कट जाती है और निकल जाती है। अभी मैं दिखाऊंगी कि ये अंदर से कितनी जालीदार और सॉफ्ट बनी है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली। तो मैं एक यहाँ पे आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, और ये ऊपर से ही कलर का फ़र्क है, अंदर बिल्कुल वाइट है। ये देखिए एकदम सॉफ्ट और एकदम जालियाँ बनी है। तो ये बस कलर ऊपर चेंज हुआ, अंदर बिल्कुल वाइट है। केला तो थोड़ा काला पड़ता ही है। तो ये देखिए इसकी जालियाँ देखिए कितनी परफेक्ट और एकदम सॉफ्ट बनी है ये, जैसे अपना पनीर सॉफ्ट होता है ना वैसे ही, और अंदर एकदम अच्छे से जालीदार बनी है। तो यहाँ देखिए 10 मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया जो हमने मसाले को ढका था। अभी हमें इसे भूनते हुए पकाना है, तब तक भूनना है जब तक इससे तेल अलग ना हो। तो मैं यहाँ पे अभी भूनूंगी इसे अच्छे से ताकि काजू टमाटर मिर्ची सब भुन जाए। तो मैंने डाल दिया थोड़ा सा यहाँ पे नमक। तो ये ऑलमोस्ट भुन चुका है। देखिए यहाँ पे किनारे से आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा तेल आ रहा है। तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पे Kasuri methi, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप ज़रूर डालें। और मैं यहाँ पे इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से, मिक्स करके अच्छे से भून लूँगी। तो यहाँ मेरा मसाला मैं अच्छे से भून के फिर अभी इसमें हमें डालना है थोड़ा पानी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते करते इसमें थोड़ा हल्का हल्का उबाल आ जाएगा तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और डालेंगे अपने केले के टुकड़ों को। ये देखिए इस तरीके से हम डाल के और इसे मिक्स कर लेंगे। आप ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ हम करेंगे इसे मिक्स और ढककर पकाएंगे हम इसे 10 मिनट तक, ताकि केले में हमारा सारा ग्रेवी अंदर तक समा जाए। तो हम यहाँ 10 मिनट के लिए इसे ढक देंगे अच्छे से। तो 10 मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो ये देखिए हमारी यम्मी सी टेस्टी सब्जी बनी है ना एकदम। तो मैं अभी आपको चला के दिखाती हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो यहाँ मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये लग रही है ना एकदम पनीर की सब्जी जैसा। ये पनीर तो नहीं है लेकिन पनीर से कुछ कम भी नहीं लगेगा आपको। आप ज़रूर ट्राई करें, आप पनीर से भी इसे ज़्यादा पसंद करेंगे। तो यहाँ मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। देखिए ये कितना यम्मी और टेस्टी सा हमारा सब्जी तैयार हुआ है। आप ऐसे ऊपर से देखेंगे ना, जिसे भी देंगे तो वो सोचेगा कि आप पनीर ही, पनीर की सब्जी ही सर्व कर रहे हैं। तो आप इस रेसिपी को बनाकर इंजॉय करें। Thank you for watching.